हेलो स्टूडेंट्स दिस तनुश्री सो टोड़ी विल स्टार्ट सेगंड पर एक्सरसाइज 6.1 सो लेट स्टार्ट कोशी नमबर 3 देखो रिप्रेजेंट दी फॉलिंग नमबर्स और नमबल लाइन तो नमबल लाइन के उपर यहाँ पर जो नमबर्स दिया हुआ है वो नम सम्मouiros लेना है और रारींड्स में ऊस्ती समने ऐसे चलता है और लेवत साइड में जो इन्यसर होता है बोता है नेकटीव इंटीजर मिन्स माइनल मा इस रिभता है ऐसे हां तो हम ऐसे करेंगे plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 इतना तक हम लेते हैं और left side में होगा minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 इतना तक हम लेते है अचा, अभी देखो, यहाँ पे है plus 5, तो plus 5 को यहाँ पे represent करना है, देखो, plus 5 कहाँ पे है, तो right side में होगा positive integer है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे है plus 5, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, यहाँ पे है plus 5, तो इसको हम ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट देखो, यहाँ पे है minus 10, तो minus 10 को यहाँ पे हमें दिखाना है, अचा, तो देखो, negative integers है, तो negative means left side में होगा, देखो, ऐसे कर लेना number line, तो जो right side में होगा, वो है positive integers, ठीक है? और left side में होगा negative integers है, ऐसे कर लेना, तो अभी minus 10, देखो, यहाँ पे है, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10, तो यहाँ पे हो जाएगा minus 10, नेक्स्ट देखो, plus 8 को represent करना है, तो plus 8 means positive integer, तो right side में रहेगा, देखो, यहाँ पे, तो यहाँ पे plus 8 कहाँ पे है, यहाँ पे है plus 8, तो ऐसे हम represent कर सकते हैं, next देखो-1 है तो minus1 means negative interest लेप्ट साइड में रहेगा देखो-0 है यहाँ यहाँ पर है minus1 तो minus1 हम ऐसे दिखाएंगे next देखो-6 तो minus6 को represent करना है तो देखो-現在 पर नंबर-line करोगा तो इसमें यहाँ पर 11 टक ही बनाने की ज़़ुरत नहीं है यहाँ पर minus 6 है तो minus 7 तक कर सकते हो या तो minus 7 तक ले सकते हो और उधर भी plus 7 या plus 7 तक ले सकते हो ठीक है जितना रहेगा तो उससे थोड़ा ज़्यादा ले ले लेना अच्छा यहाँ पर देखो minus 6 है तो negative integer तो left side में यहाँ पर देखो minus 6 तो यह हो जाएगा question number 4 adjacent figure is a vertical number line representing integers तो साथ में यह जो figure दिया हुआ है यह है vertical number line की figure और यहाँ पर देखो integers को represent किया गया है अच्छा अभी देखो observe it and locate the following points तो यहाँ पर अच्छी तरह से यह जो number line है इसको observe करना है और जो following points यहाँ पर दिया हुआ है उसको locate करना है means कहाँ पर है उस point कौन से integer में है तो वो अच्छी तरह से यहाँ पर समझना है देखो हमें पता है यह है horizontal number line तो इसमें क्या होता है यहाँ पर बीच में 0 होता है और right side में होता है positive integers और left side में होता है negative integers तो यह जो horizontal number line है इसको ऐसे कर दो vertically तो यह ऐसे हो जाएगा means देखो 0 है यहाँ पर और right side में जो positive integers होगा वो हो जाएगा ऊपर ठीक है ऊपर हो जाएगा plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 ऊपर positive integers होगा और नीचे हो जाएगा negative integers minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 ऐसे होगा ठीक है और यहाँ पर देखो points है A है B है C है D है H है G है F है E है ठीक है और इसको 0 भी consider कर सकते हो या तो O भी consider कर सकते हो अच्छा अब भी हम first question देखेंगे first question देखो if point D is plus 8 then which point is minus 8 तो यहाँ पर अगर point D है plus 8 तो कौन सा point होगा minus 8 तो देखो यह उपर है positive integer और नीचे होगा negative integer तो minus 8 कहाँ पर होगा देखो 0 के फिर नीचे हम count करेंगे minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 तो यह हो जाएगा F तो point F हो जाएगा minus 8 next देखो इस point G आ negative integer और आ positive integer तो G point जो है यह negative integer है या positive integer है यहाँ पर लिखना है तो देखो G कहाँ पर है देखो यह अगर 0 मानो तो 0 से यह नीचे है तो minus 1 minus 2 minus 3 यह नीचे की portion में है न तो यह हो जाएगा negative integer तो G हो जाएगा negative integer तो हम लिख देगे negative integer next देखो write integers for points B and E तो B और E की यह कौन सा integer होगा वो यहाँ पर लिखना है यह देखके तो देखो यहाँ पर B है और यहाँ पर E है तो देखो यह 0 है 0 के उपर plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 तो B हो जाएगा plus 4 तो plus 4 हो जाएगा for point B तो B के लिए plus 4 अच्छा अभी देखो E तो यहाँ पर minus होगा 0 अभी नीचे minus minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 minus 9 minus 10 तो minus 10 हो जाएगा कौन सा point के लिए E point के लिए next देखो which point marked on this number line has the least value तो यहाँ पर जो number line दिया हुआ है इसमें से कौन सा point का सबसे least value है मतलब सबसे कम value है तो यहाँ पर देखो least value मतलब negative में ही आएगा तो देखो 0 के नीचे negative integers होगा तो यहाँ पर minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 minus 9 minus 10 तो यह last है minus 10 तो minus 10 सबसे छोटा value है तो इसका point क्या हो जाएगा E हो जाएगा तो यहाँ पर हम लिखेंगे point E ठीक है इसका सबसे कम value है next देखो arrange all the points in decreasing order of value तो यहाँ पर जो points दिया हुआ है उसको क्या करना है हमें decreasing order में यहाँ पर arrange करके लिखना है तो यहाँ पर जो value है न तो उस basis में हमें decreasing order में यह points है वो लिखना है तो देखो value यहाँ पर क्या है value यहाँ पर 0 फिर उपर है plus 1 plus 2 plus 3 तो plus में है और नीचे है minus में तो क्या हो जाएगा decreasing order means greatest to smallest तो बड़े से छोटे ऐसे हमें क्या करना है तो देखो points तो उपर से नीचे की तरफ होगा तो D हो जाएगा first D तो इसके value है plus 8 फिर हो जाएगा C जो points यहाँ पर दिया हुआ है तीक है फिर होगा देखो B फिर होगा A फिर देखो इसको O मान सकते हो ठीक है अच्छा फिर है H फिर है G फिर है F फिर है E तो यह हो जाएगा decreasing order तो बड़े से छोटे की तरफ देखो plus 8 से शुरू हो रहा है और यहाँ पर minus की तरफ जाएगा जो points दिया हुआ है उस points को ही ऐसे decreasing order में arrange करना है तो यह था exercise 6.1 का second part और third part की जो वीडियो की link है बो नीचे description box में दिया रहेगा